हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. तो आज हम आपके लिए काजू पिस्ता रोल की बिल्कुल परफेक्ट हलवाई जैसी रेसिपी लेकर आए हैं। इसे बनाना बहुत आसान है और बहुत ही इजी ट्रिक से हम आपको काजू पिस्ता रोल बनाने की रेसिपी बताएँगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, हम ये दो कप काजू लिए हैं, जिसे हम दस मिनट पहले फ्रीज में रख दिए थे। और हम ये एक कप चीनी लिए हैं, आधा कप पानी लिए हैं, दो चम्मच मिल्क पाउडर लिए हैं, दस बारह पिस्ता लिए हैं और एक चुटकी फूड कलर लिए हैं और आधा चम्मच घी लिए हैं। तो देखिए, हम सबसे पहले काजू को मिक्सर जार में डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे। हमें इसे बिल्कुल स्मूथ ग्राइंड कर लेना है। तो देखिए, हम इसे बिल्कुल फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इसे छान लेंगे, जिससे इसका बिल्कुल फाइन पाउडर तैयार हो जाए। और इसमें जो भी थोड़ा बहुत काजू का बड़ा टुकड़ा रह जाएगा, हम उसे अलग कर लेंगे और इसे हम दोबारा पीस कर इसमें मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, हम सारे काजू का काजू पाउडर बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे, जिससे ये बिल्कुल स्मूथ क्रीमी मार्केट जैसा टेक्सचर में बनकर तैयार होगा। तो हम इसमें मिल्क पाउडर डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। तो अब ये तैयार है। हम इसे पहले ही मिल्क पाउडर मिक्स कर लिए हैं, जिससे ये बिल्कुल परफेक्ट क्रीमी बनकर तैयार होगा। तो अब हम चीनी की चाशनी बना लेते हैं। तो हम एक कप चीनी लिए हैं और उसमें हम आधा कप पानी डालेंगे और इसे लगातार चलाते हुए पतली एक तार की चाशनी बना लेंगे। हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और एक तार की पतली एक तार की चाशनी बना लेंगे।
गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इसे लगातार चलाते रहें।
तो देखिए चाशनी तैयार है। तो अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए कुछ इस तरह से इसकी चाशनी रहनी चाहिए। तो देखिए हमारा चाशनी तैयार है। तो अब हम इसमें काजू के पाउडर को डालेंगे। काजू के पाउडर को डालने टाइम गैस का फ्लेम लो कर लें और इसे लगातार चलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। काजू के पाउडर को मिक्स करने में थोड़ा टाइम लग सकता है, ये धीरे धीरे मिक्स होता है। तो देखिए हम इसे लगातार चलाते हुए मिक्स कर ले रहे हैं, इसलिए हम गैस का फ्लेम लो रखे हैं। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। हम जिस क्वांटिटी में आपको सब इंग्रेडिएंट बताए हैं उतना ही ले तो आपका बिल्कुल परफेक्ट Kaju roll बनकर तैयार होगा। तो देखिए काजू अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएँगे जिससे ये तले पे ना लगे और बिल्कुल स्मूथ बनकर तैयार हो। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे काजू क्योंकि लो फ्लेम पर ही पकता है, तो हम इसे लगभग पाँच से छः मिनट तक लगातार चलाते हुए पका लेंगे। तो देखिए हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। इसे अच्छी तरह से चलाते हुए लगभग पाँच छः मिनट तक पकाएँगे। काजू लो फ्लेम पर ही पकता है। तो देखिए हम इसे लगातार चलाते हुए पका ले रहे हैं। जब ये पेस्ट तैयार हो जाएगा तो ये पैन को छोड़ने लग जाएगा और थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए अब ये गाढ़ा हो गया है और पैन को भी छोड़ने लग गया है। तो अब ये तैयार है, तो हम इसे एक बार चेक कर लेंगे।
तो देखिए हम इस पेस्ट में से थोड़ा सा लेकर और इसे इस तरह से यूँ गोल गोल करते हुए बना लेते हैं। तो देखिए ये कुछ एकदम स्मूथ सा गोली बनकर तैयार हो गया है। तो अब ये तैयार है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अब गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद हम इसमें आधा चम्मच घी डालेंगे। घी डालने से इसमें थोड़ा शाइनी सा टेक्सचर आएगा और ये बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो देखिए हम इसमें घी डालकर भी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं और इसे लगातार चलाते हुए तीन चार मिनट तक चलाते रहेंगे, जिससे ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। हमें इसे पूरा ठंडा नहीं करना है, हमें इसे हल्के गर्म में ही इसका शेप में बनाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए हम इसे लगातार चलाते हुए मिक्स कर ले रहे हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा काजू का पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। ये हमारा काजू का डो बनकर तैयार हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट डो है। तो अब हम इसे दो भागों में बांट लेंगे। एक भाग थोड़ा सा कम लिए हैं जिसमें हम पिस्ता और काजू मिक्स करेंगे। तो देखिए हम थोड़ा सा ये पेस्ट लिए हैं जिसमें हम ये पिस्ता को बारीक क्रश कर लिए हैं और एक चम्मच काजू का क्रश किया हुआ डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। हम इसमें एक चुटकी फूड कलर भी डाल रहे हैं जिससे अच्छा पिस्ता का कलर आए और ये काजू पिस्ता रोल बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखे। तो हम इसमें एक चुटकी फूड कलर डाल दिए हैं और एक चम्मच पानी डाल दिए हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं जिससे सारा पिस्ता, काजू और फूड कलर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और एक कलर में आ जाए। तो देखिए बाकी बचा हुआ काजू के डो को हम एक बार अच्छी तरह से मिला ले रहे हैं और इसे मिलाते हुए थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे। इसे अच्छी तरह से इस तरह से मिलाने से ये और सॉफ्ट बनता है। तो उसमें से हम थोड़ा सा एक डो लेकर और उससे बेल लेंगे और उसमें हम वो फीलिंग के लिए जो पिस्ता मिक्स करके रखे थे उसको इसके अंदर डालेंगे और इसे अपने हाथों से इस तरह से घुमाते हुए इसे रोल करेंगे। तो हम इसे इस तरह से घुमाते हुए रोल कर ले रहे हैं जिससे ये थोड़ा बड़ा भी हो गया है। तो अब हम इसे कट करेंगे। तो हम इसे बिल्कुल छोटे-छोटे पीसेस में कट कर रहे हैं। आप अपने हिसाब से किसी भी साइज में कट कर सकते हैं। तो देखिए हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर ले रहे हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहा है और ये बहुत ही टेस्टी बना है, बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो हम सारे काजू पिस्ता रोल को कट कर ले रहे हैं। आप इसे अपने हिसाब से थोड़ा बड़ा साइज में भी कट कर सकते हैं। तो देखिए हमारा काजू पिस्ता रोल बनकर तैयार है और इसे बनाना बहुत आसान है। हम आपको बिल्कुल परफेक्ट हलवाई जैसी रेसिपी बताए हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।